सो हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। सो गाइस आज की वीडियो हम करने वाले Samsung Galaxy M31s का गेमिंग रिव्यू। तो हाँ गाइस, इसमें मैं यहाँ पर से PUBG खेलने वाला हूँ और साथ ही साथ कुछ यहाँ पर से क्लासिक मैच, कुछ जो डेट मैच यहाँ पर हम खेलेंगे। और काफ़ी सारे लोगों के ये डाउट है कि एक्सोनोस 9611 किस तरह से परफॉर्म करता है, क्या हम इसमें जो PUBG खेल सकते हैं या फिर नहीं खेल सकते। तो वो सारे बातें आज की वीडियो के साथ आपकी क्लियर होने वाली है। बाय the way, इसका हमने डिटेल में एक जो unboxing की वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड की हुई है, अगर आपने चेकआउट नहीं किए तो इसका लिंक देता हूँ ऊपर I card में, जहाँ पर जाकर इसे आप जो कि चेकआउट कर सकते हैं। अब गई चलिए यहाँ पर से जो कि इसमें कुछ जो कि डिटेलिंग स्पेसिफिकेशन वो यहाँ पर से बताए थे। तो इस फोन में है 6.5 इंचेस का एक एमोलेड डिस्प्ले, जहाँ पर अगर बैटरी की बात करूँ तो अभी 32% के बैटरी इसमें अभी बची हुई है। और यहाँ पर मैंने बेटर आपको समझाने के लिए एफएस मीटर भी ऑन किया हुआ है। तो चलिए लेट्स से किस तरह से परफॉर्म करता है देखते हैं आज की जो कि PUBG test में। लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक किया जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। अब गेम को ऑन करते हैं और सबसे पहले तो ब्राइटनेस दिखाई देते हैं, तो ब्राइटनेस आप देख सकते हो इतना यहाँ पर से मैंने सेट किया हुआ है। अब PUBG को ओपन करते हैं और सेटिंग भी क्या कुछ है जो कि लेके चलता है वो भी यहाँ पर मैं आपको धीरे धीरे कर कर बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो यहाँ पर मैं अपना क्लॉक है उसे भी ऑन कर देता हूँ ताकि हमें बेहतर अंडरस्टैंडिंग चले। तो यहाँ पर से देख सकते हो कि क्लॉक मैंने यहाँ पर से हमारी जो ऑन कर दी है, मतलब स्टॉप वॉच ऑन कर दी है। तो देखते हैं कितना यहाँ पर से टाइम में ये जो ओपन होता है। तो ओपन होने भी यहाँ पर आपको टाइम समझ में आएगा कि ये कितना परसेंट में ओपन हो जाता है। तो चलिए वीडियो को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो गाइस फाइनली हम अपने जो कोई लोड आउट पर आ चुके हैं और यहाँ पर से चलते हैं सेटिंग में, चलते हैं यहाँ पर से ग्राफिक्स में। और ग्राफिक्स में देख सकते हो यहाँ पर जो कि अभी बाय डिफॉल्टली यहाँ पर मैंने कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया है। फिलहाल यहाँ पर से साउंड में कम कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया है तो आपको इस तरीके से सेटिंग मिल जाती है। अगर स्मूथ में जाएंगे तो यहाँ पर अल्ट्रा और एक्सट्रीम तक भी आप यहाँ पर से खेल सकते हो, जो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। यहाँ पर से बैलेंस में आप अल्ट्रा तक खेल सकते हो। एच में देखते हैं कितना यहाँ पर से हमें मिलता है, तो यहाँ पर भी आप अल्ट्रा तक खेल सकते हो। ओके कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो इतना तरीके से आप यहाँ पर से खेल ही सकते हो। यानी कि यहाँ पर अब जो कि अल्ट्रा एच डी है वो कमिंग सून में तो यहाँ पर नहीं मिलेगा, तो हम स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में करेंगे ताकि यहाँ पर हमें जो कि थोड़ा बहुत बेटर है जो गेम प्ले वो है यहाँ पर से देखने को मिले। तो यहाँ पर से हमने कर दिया है अप्लाई और चलते इसे करते हैं क्लोज। और क्लोज करने के लिए है यहाँ पर से हम इस तरीके से यूज़ करें क्योंकि यहाँ पर एफ एस मीटर चालू इस वजह से वो जो कि क्लिक नहीं हो रहा है। तो चलिए खेलते हैं कुछ जो कि क्लासिक्स मैच वो देखते हैं यहाँ पर किस तरीके से चले। यहाँ पर से मैं रेग्रेंटेड लेके चलता हूँ, ये थोड़ा सा मुझे सही तरीके से लगता है। और करते हैं स्टार्ट मैच। और गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। और हाँ, मेरा गेम प्ले के ऊपर आप बिल्कुल भी ध्यान मत देना, बस यहाँ पर आप यही देख लेना कि किस तरह से एफएस मिलते हैं और किस तरह से हमारा गेमिंग चलता है वही देख लेना, क्योंकि PUBG में ज़्यादातर खेलता नहीं हूँ और ये मुझे इतना कुछ पसंद भी नहीं है, बस ये मैं आप ही लोगों के लिए खेलता हूँ। तो मेरे गेम प्ले के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान मत देना क्योंकि ये इतना कुछ आ, मेरे हिसाब से ठीक मैं नहीं खेलता हूँ, क्योंकि यहाँ पर से देख सकते हो <laughs> इस तरीके से चल रहा है अभी। चलिए मैच चालू होने देते।
सो गाइस हम जो कि मैच में उतर चुके हैं और अभी तो फिलहाल में गेम तो काफ़ी ज़्यादा सही तरीके से लगी रहा है, कुछ यहाँ पर से प्रॉब्लम तो नहीं लगी रही है। तो चलिए कुछ सामान उठाते हैं फटाफट से और कुछ गन बिन मिले तो कुछ अच्छी बात रहेगी। चलिए यहाँ पर से केस्ट वगैरह तो मिल ही गई है। ओके ओके चलो गन तो मिल गई, शॉर्ट गन है, कोई बात नहीं। और यहाँ पर से बाहर निकलते हैं। और गाइस ये जो कि एफ एस मीटर दिख रहा है मतलब कॉन्स्टेंटली 60 ही चल रहा है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पर ये जो कि एफ एस मीटर को सही से काम नहीं कर रहे, तो आप इसके ऊपर मत ध्यान देना, बस आप जो कि गेम प्ले देखना कि किस तरह से ये यहाँ पर से मार रहा है तभी। तो गाइस फिलहाल के लिए गेम प्ले अगर आप देख पा रहे होगे तो काफ़ी सही से है, कुछ यहाँ पर से प्रॉब्लम नहीं है, ठीक से चल रहा है, यहाँ पर से देख ही पा रहे होगे ठीक से कोई चल रहा है, को भी यहाँ पर से मुझे अभी तक तो लैग नहीं मिला है, और अगर लैग मिलता है तो वो मैं यहाँ पर से आपको बता ही दूंगा। फिलहाल गाइस जो कि फ़ोन है हीटअप भी इतना कुछ नहीं लग रहा है मुझे। बाद में हम इसका जो कि टेम्परेचर भी चेक करेंगे कि किस तरह से हीटअप वगैरह भी हो जाता है। और यहाँ पर भी कुछ चीज़ें रखी है, चलो फटाफट से ओपन करते हैं। तो यहाँ पर दो किल तो हो चुके हैं। तो गाइस यहाँ पर से देख सकते हो कि मैंने कुछ भी थ्री फिंगर टू फिंगर वगैरह सेट नहीं किया हुआ है, क्योंकि मैंने जैसे आपको कहा कि मैं यार मतलब कि सिर्फ गेम टे, मतलब गेमिंग टेस्ट करने के लिए ही मैं यहाँ पर से खेलता हूँ, तो इतना कुछ मुझे समझ में भी नहीं आता है। फिर भी चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर से हमारे टेस्टिंग तो ये तो यहाँ पर हमारी कम्प्लीटली होने ही वाले है। तो अगर यहाँ पर कुछ जो गाड़ी वाड़ी मिल जाए तो ठीक रहेगा। यहाँ पर से देखी थी मैंने आते वक्त, तो चलिए गाड़ी वाड़ी लेते हो और चलते हैं आगे में और एनिमीज़ को किल करते हैं। ओके <laughs> तो काफ़ी सही रहा ये मेरे लिए तो, मतलब आप तो यार प्रो तो हो ही हो, मेरे लिए तो ठीक था। सो गाइस जो मेरा क्लासिक मैच था उसे मैंने ख़त्म कर लिया है और उसे ख़त्म करने के बाद इस जो कि गेम प्ले को खेलने के बाद सच में गाइस इसमें जो कि गेम प्ले काफ़ी सही रहा, जो कि एक्सोनोस का नाइन सिक्स डबल वन प्रोसेसर है, इसने काफ़ी सही तरीके से जो कि साथ निभाया है। अगर गाइस सेटिंग की बात करें तो जैसे गाइस यहाँ पर से मैंने दिखाया था कि ग्राफिक्स सेटिंग इतने के ऊपर आपको अच्छी खासी गेमिंग मिल जाती है, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी।
बस यहाँ पर से कुछ कुछ जगह पर आपको हल्के फुल्के फ्रेम ड्रॉप्स मिल सकते हैं और साथ ही साथ कभी कभार आपका जो फ़ोन है थोड़ा सा कुछ जो कि सेकंड के लिए अटक जाता है कभी कभार, लेकिन ये इतने कुछ जो प्रॉब्लम नहीं है। आप अपने जो पबजी गेम को काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर से एंजॉय कर सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं आने वाली है। गाइज अगर बात की जाए यहाँ पर से हमारे टेम्परेचर की, तो चलिए टेम्परेचर देख लेते हैं कितने यहाँ पर से है। यहाँ पर जो आपको टेम्परेचर देखने को मिलते हैं वो 37.2 डिग्री सेल्सियस के आसपास। तो गाइज इतना कुछ जो कि टेम्परेचर भी हमारा 40 के ऊपर भी नहीं गया है, तो अभी तक तो गाइज काफ़ी सही तरीके से गेमिंग हुई, इसमें कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं आने वाला है। तो गाइज अगर आप बाय करने के बारे में सोच रहे हो तो आप ले सकते हो, इसमें आप थोड़ी बहुत अच्छे तरीके से गेमिंग भी कर सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आप हाई सेटिंग के ऊपर खेलना चाहते हो तो उसके बारे में भी एक वीडियो में जरूर चैनल पर अपलोड करूंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन उसे आप प्रेस कर सकते हो। और हाँ गाइज, अगर आपने इसकी जो डिटेल unboxing की वीडियो अगर आपने मेरे चैनल पर पड़ी हुई अगर आपने देखे नहीं तो जरूर जाकर चेकआउट करना, उसके भी लिंक मैंने दिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो I hope कि ये वीडियो अच्छे लगे हो तो आपके जो भी मन में कमेंट्स है वो आप मुझे बता सकते हो। और बस इसको इतना ही रखते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।